पुद्दुचेरी में पिछले कई दिन से चल रहा राजनीतिक संकट 22 फरवरी को कांग्रेस की सरकार गिरने के साथ खत्म हो गया। कांग्रेस की नारायणसामी सरकार को सदन में बहुमत पेश करना था। वोटिंग से पहले ही कांग्रेस और डीएमके के विधायकों ने सदन से वॉकआउट कर दिया। इसके बाद स्पीकर ने ऐलान किया कि सरकार बहुमत साबित करने में असफल रही। पुद्दुचेरी में सरकार गिरने के बाद कांग्रेस ने दक्षिण भारत में कर्नाटक के बाद दूसरा राज्य भी गंवा दिया। कभी कांग्रेस के मजबूत गढ़ के रूप में माने जाने वाले दक्षिण भारत में आज पार्टी सभी राज्यों में सत्ता से बाहर हो चुकी है। 2014 में लोकसभा चुनावों में हार के बाद से कांग्रेस सत्ता की लड़ाई में लगातार बीजेपी से पिछड़ती जा रही है। पंजाब, राजस्थान, छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र और झारखंड को छोड़कर आज पूरे देश भर में पार्टी सत्ता से बाहर है। महाराष्ट्र और झारखंड में भले ही कांग्रेस सत्ता में हो, लेकिन यहाँ पार्टी की भूमिका दूसरे या तीसरे नंबर पर ही है। कभी वटवृक्ष की तरह पूरे हिंदुस्तान में फैली पार्टी की मौजूदा हालत यह है कि पार्टी के कमजोर होते संगठन और समर्पित कार्यकर्ताओं की कमी को अहम रूप से जिम्मेदार माना जा रहा है। पार्टी में अंदरूनी कलह और राष्ट्रीय स्तर पर नेतृत्व को लेकर असंतोष सार्वजनिक हो चुका है। पार्टी के भीतर ही दो धड़े हो गए हैं। पार्टी में आंतरिक चुनाव को लेकर गुलाम नबी आजाद, कपिल सिब्बल, आनंद शर्मा समेत 23 वरिष्ठ नेताओं ने सोनिया गांधी को पत्र लिखकर पार्टी में बड़े बदलाव की मांग की थी, लेकिन उसके बावजूद भी पार्टी में कोई बड़े बदलाव नहीं हो सके। और हालात ये हैं कि पार्टी को आज एक पूर्ण रूप से अध्यक्ष तक नहीं मिला है। मध्य प्रदेश में कांग्रेस 15 साल बाद लौटी थी, लेकिन ये सरकार 15 महीने भी नहीं टिक पाई। ज्योतिरादित्य सिंधिया के भाजपा में शामिल होने के बाद मार्च 2020 में कांग्रेस पार्टी के 25 विधायकों ने राज्य विधानसभा से इस्तीफा दे दिया। मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंचा, फ्लोर टेस्ट हुआ, लेकिन मुख्यमंत्री कमलनाथ ने बहुमत साबित करने से पहले ही इस्तीफा दे दिया। जुलाई 2019 में कांग्रेस को उस समय झटका लगा जब कांग्रेस जेडीएस गठबंधन के 17 विधायकों ने इस्तीफा दे दिया। कर्नाटक में जेडीएस के साथ उसकी गठबंधन सरकार सदन में विश्वास मत साबित करने में असफल रही। पार्टी ने इसके लिए विधायकों के विश्वासघात को जिम्मेदार माना। इसे कर्नाटक में भाजपा के ऑपरेशन लोटस की सफलता माना गया। इसके बाद यहां भाजपा की सरकार बनी। 15 सीटों पर उपचुनाव हुए। भाजपा ने 13 दल बदलुओं को टिकट दे दिया। बीजेपी ने 12 सीटों पर जीत हासिल कर दी और अपनी सरकार बना दी। 2021 में पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु, केरल, असम और पुद्दुचेरी में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। इन चुनावों में पार्टी के लिए जीत हासिल करना बड़ी चुनौती है। पश्चिम बंगाल में तो मुख्य लड़ाई इस बार भाजपा और तृणमूल कांग्रेस की मानी जा रही है। यहां पार्टी लेफ्ट के साथ गठबंधन में है, तो वहीं तमिलनाडु में पार्टी डीएमके के साथ गठबंधन के जरिए सत्ता में आने की लगातार कोशिश करेगी। तो वहीं केरल में पार्टी का एलडीएफ के साथ मुकाबला होगा। तो वहीं दूसरी ओर असम में कांग्रेस भाजपा को फिर से सत्ता में आने से रोकना चाहेगी। यही नहीं, कांग्रेस इन दिनों भारी आर्थिक संकट से गुजर रही है। पार्टी ने तमाम राज्यों में अपने नेताओं को इस संकट से जल्द निपटने के लिए कहा है। इससे पहले कांग्रेस को साल 2019-20 में 139 करोड़ रुपए से ज्यादा चंदा मिला था। निर्वाचन आयोग ने 2019-20 में कांग्रेस को मिले चंदे से जुड़ी एक रिपोर्ट को सार्वजनिक किया था। रिपोर्ट के मुताबिक आईटीसी और इससे जुड़ी कंपनियों ने 19 करोड़ रुपए से ज्यादा चंदा दिया था, जबकि प्रूडेंट इलेक्टोरल ट्रस्ट ने 31 करोड़ रुपए का चंदा दिया था।